हेलो एवरीवन, क्या हालचाल, एकदम मस्ती में। तो भाई कैसे हैं प्यारे दोस्तों, फटाफट से एक बार सेशन को शेयर कर दीजिए। और आज देखो पिछले दस दिन से अपनी क्लास लगातार चल रही है, क्या आपने सीखा है उसका एक टेस्ट होगा और कुछ नए क्वेश्चंस इसमें ऐड किए गए हैं। तो आज कोशिश करेंगे हर क्वेश्चन को डिटेल में डिस्कस करने की। तो फटाफट से एक बार शुरू हो जाइए और आज का सेशन शुरू से एंड तक इतना स्पीडली रहेगा, मजा आ जाएगा आपको। मतलब आज ना सिर्फ आपको सीखना, आपको अपनी स्पीड भी ग्रो अप करनी है। जैसे यूजुअली सेशन में आप कहते हो कि सर जल्दी करवाइए जल्दी करवाइए, आज फटाफट होगा आपका सारा session. Yes my dear friends, शुरू करते हैं आज का सेशन। और सेशन के एंड में इस पीडीएफ को टेलीग्राम पे शेयर करवाना मत भूलना, एक बार मुझे याद दिला देना, शेयर कर देंगे सबके साथ। तो एक साथ सारे सेशंस का एक साथ आपको पीडीएफ मिल जाएगा। Which of the following is acidic in nature, फटाफट से सेशन। यस, एसिडिक इन नेचर आपका आंसर हो जाएगा सर ऑल। दूध में कौन सा? दूध में सर लैक्टिक। टमाटर में कौन सा? सर ऑक्सालिक। और नींबू के रस में कौन सा? Sir citric. चलिए अगले क्वेश्चन पे चलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास। अगला क्वेश्चन क्या सजेस्ट करता है आपको कि इनमें से सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है? इनमें से सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड कौन सा है? फटाफट से कमेंट बॉक्स में आंसर आना। ये क्वेश्चन नंबर दो है, मैं क्वेश्चन नंबर यहां मेंशन करता रहूंगा। पिछले वाला आपका क्वेश्चन नंबर एक था, ये क्वेश्चन नंबर दो है। सौ मिनट सौ सवाल आपके, स्पीड दिखाओ भाई आज अपनी। सेकंड क्वेश्चन का आंसर क्या होगा आपके पास? एचसीएल। स्ट्रॉन्ग एसिड वो होते हैं जिनका पीएच क्लोज टू वन होता है, सॉरी क्लोज टू जीरो होता है, जीरो के नजदीक जिसका पीएच वैल्यू होगा वो स्ट्रॉन्ग एसिड होगा, और पूरी तरीके से आयनित हो जाए वो स्ट्रॉन्ग एसिड होगा आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, अगर पीएच वैल्यू सात से कम है तो ये क्या इंडिकेट करता है कि आप एसिड पढ़ रहे हो, बेस पढ़ रहे हो, साल्ट पढ़ रहे हो। क्वेश्चन नंबर थ्री आपके पास, क्वेश्चन नंबर थ्री आ चुका आपके सामने, लेकिन आपका आंसर अभी आया नहीं है। यस, क्वेश्चन नंबर के साथ आंसर करें। बिल्कुल सुमित ने, साक्षी ने, उमाशंकर, पिंकी, प्रियंका, पुष्पेंद्र, लक्ष्मी, निशा, यस एवरीवन, काफी अच्छा एफर्ट आपका। चलिए आगे देखते हैं इसमें क्या होगा आपके पास। लेस देन सेवन आपका एसिडिक रहेगा, सेवन आपका न्यूट्रल रहेगा, और न्यूट्रल के एग्जाम्पल आप याद रखेंगे एच टू ओ हो गया, कार्बन मोनोऑक्साइड हो गया आपके पास। क्षारीय की अगर मैं एग्जाम यहाँ पे बात करूं पीएच तो ये रहेगी सेवन टू फोर्टीन, और एसिडिक की बात करूं तो जीरो टू सेवन आपके पास। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास, कौन नीले लिटमस को लाल में कर देगा? इनमें से कौन सा नीले लिटमस को लाल में कर देगा? यस, नसर आलम, बिल्कुल भाई most welcome in session. Question number आपके पास आई थिंक फोर है। यस, क्वेश्चन नंबर फोर आपके पास, फटाफट से आंसर दीजिए। इनमें से कौन सा नीले लिटमस को लाल कर देगा? कौन सा नीले लिटमस को लाल कर देगा? तो सर जो एसिड होगा, जो एसिड होगा वो नीले लिटमस को लाल कर देगा। और विनेगर यानी कि सिरका, ये कौन सा एसिड है सर? ये एसिटिक एसिड है। कौन सा एसिड है सर? एसिटिक एसिड है आपके पास, एसिटिक अम्ल है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? विनेगर यानी कि सिरका। अगले क्वेश्चन पे आइए, टमाटर के अंदर कौन सा एसिड होता है? आज ही के सेशन में आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो। यस, डेफिनेटली क्वेश्चन नंबर आपके पास फाइव हो गया। सौ मिनट सौ सवाल आपके पास, एक स्पीड से कंप्लीट करो अपना काम। यस, टमाटर में कौन सा एसिड होगा आपके पास? सर टमाटर में होगा हमारे पास ऑक्सैलिक। एचसीएल की अगर बात करें तो ये आपका होगा गैस्ट्रिक जूस। गैस्ट्रिक जूस जो आपके पेट अमाशय की अगर बात की जाए उसमें जो जठर रस होता है, जठर रस में कौन सा अम्ल होता है आपका? एचसीएल। चलिए आगे बढ़िए। इसके अलावा क्वेश्चन नंबर छह आपके पास कि लैक्टिक एसिड इनमें से किसमें प्रेजेंट होता है? लैक्टिक एसिड इनमें से कौन किसमें प्रेजेंट होता है आपके पास? यस, क्वेश्चन नंबर छह आपके पास, जब आप बहुत ज्यादा एक्सरसाइज कर लेते हो, खट्टे दूध के अंदर, दही के अंदर आपके पास ओवर एक्सरसाइज, बहुत ज्यादा व्यायाम आप अगर कर लेते हो तो आपकी बॉडी में जो पेन होता है उसके लिए कौन जिम्मेदार होता है? लैक्टिक एसिड जिम्मेदार होता है। आगे आज ही आपके पास लाल लिटमस को नीला कौन कर देगा? सर लाल लिटमस को नीला कर देगा आपका बेस यानी कि क्षार। तो इनमें से आपको छांटना है बेस या अल्कली आप कह सकते हो। वो बेस जो पानी के अंदर घुलनशील है वो अल्कली कहलाते हैं। हिंदी में आप इसे भस्म या क्षार लिख सकते हैं। फटाफट से बताइए इनमें से कौन सा, इनमें से कौन सा होगा आपके पास? क्वेश्चन नंबर सेवन का आंसर आपके पास, क्वेश्चन नंबर सेवन है। यस, क्वेश्चन नंबर सेवन है आपके पास। सात का जो आंसर बी दे रहे डेफिनेटली एकदम से सही दे रहे। बेकिंग सोडा सॉल्यूशन यानी कि बात करें हम सोडियम बाइकार्बोनेट की, NaHCO3 की बात कर रहे हैं। इसका प्रयोग हम एंटी एसिड के रूप में भी करते हैं, प्रति अम्ल के रूप में जो एसिडिटी को दूर करता है उसके रूप में भी करते हैं। प्रति अम्ल के रूप में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। सॉफ्ट ड्रिंक में अभी तक मैंने आपको शायद ना बताया हो, H2CO3 carbonic अम्ल होता है। सॉफ्ट ड्रिंक के अंदर कार्बोनिक अम्ल होता है, कार्बोनिक एसिड होता है आपके पास। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन आपके पास। अम्ल वह पदार्थ है, एसिड वह है जो क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को accept, provide electron, give proton और गिव OH नेगेटिव आयन।
सर आप टॉपिक नहीं पढ़ाएंगे? अंजलि ऐसा नहीं है, टॉपिक के नाम पे आपको पहले एसिड बेस साल्ट करवाया है, दूसरे नंबर पे आपको करवाया गया है पीरियोडिक टेबल, तीसरे नंबर पे आपको लाइट करवा दिया गया है, चौथे नंबर पे आपको सोलर सिस्टम करवा दिया गया है। अब वीक में क्या होगा कि दो दिन तीन दिन आपका टॉपिक, दो तीन दिन प्रैक्टिस आपकी। मैंने करवा दिया, आपने कितना किया है ये जानने के लिए सेशन रखा मैंने। यहां पे क्या होगा आपके पास, तो सर जो प्रोटॉन का त्याग करते हैं वो आपके पास क्या हो जाएंगे, एसिड। लेकिन यहां पे एक चीज और देखो, हाइड्रोनियम आयन भी ऑप्शन में आ सकता है, H three O positive option में आ सकता है। बेस वह है, क्षार वह पदार्थ है जो क्या करता है, प्रोटॉन देता है या प्रोटॉन को ग्रहण करता है, इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करता है, या इनमें से कौन सा? बिल्कुल फटाफट से क्वेश्चन नंबर ये आपके पास हो गया है सर नौ, क्वेश्चन नंबर नौ आपके पास, यस डेफिनेटली एक्सेप्टेड प्रोटॉन आपके पास। क्वेश्चन नंबर नौ का आंसर बी। नेक्स्ट पे आ जाइए आप। एसिड और बेस के रिएक्शन से क्या बनता है आपके पास? एसिड और बेस की रिएक्शन से क्या बनता है आपके पास? जैसे यहां आपके पास एसिड हो, यहां आपके पास बेस हो, तो यहां खाली स्थान बनेगा, साथ में आपका बनता है एच टू ओ वाटर। तो ये खाली स्थान में क्या आएगा आपके पास? फिलहाल ये आपके पास क्वेश्चन नंबर दस हो गया मेरे हिसाब से, नौ और दस। क्वेश्चन नंबर दस का जवाब, यस क्वेश्चन नंबर दस का जवाब क्या होगा आपके पास, साल्ट। लेकिन ये ध्यान रखना ये साल्ट आपका तीनों टाइप का हो सकता है। अगर दोनों स्ट्रोंग है तो न्यूट्रल, अगर ज्यादा बिहेवियर स्ट्रोंग एसिड है तो ये एसिडिक भी हो सकता है, और स्ट्रोंग बेस है तो ये बेसिक भी हो सकता है आपका। ये उदासीन, अम्लीय और क्षारीय तीनों टाइप का हो सकता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपके पास, एसिड और बेस के परीक्षण के लिए इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है? एसिड बेस इंडिकेटर के रूप में हम किसका प्रयोग करते हैं? क्वेश्चन नंबर ग्यारह का आंसर अभी तक तो आपका आया नहीं भाई, लेट कैसे कर रहे हो? यस प्रियंका एकदम सुपर फास्ट चल रही है। बिल्कुल ग्यारह के आंसर का नाम होगा आपके पास लिटमस पेपर। अब यहां अगर इंडिकेटर की मैं बात करता हूं, ध्यान से एक वर्ड सुन लेना आप, इंडिकेटर सूचक की बात की जाए तो इससे दो क्वेश्चन बन सकते हैं, एक हो, बन सकता है आपके प्राकृतिक नेचुरल और एक आपके पास हो सकता है आर्टिफिशियल।
नेचुरल की अगर बात की जाए तो आपसे ये कहेगा लिटमस पेपर, लिटमस पेपर जो कि लाइकेन से हमें प्राप्त होता है, या आप कह सकते हो लिटमस विलियन सॉल्यूशन, और टर्मरिक आप ले सकते हो, हल्दी आप ले सकते हो। आर्टिफिशियल में आपके पास क्या हो जाएगा, जैसे आपके पास पीएच स्केल हो गया, मिथाइल ऑरेंज हो गया आपके पास, फिनोफ्थलीन हो गया आपके पास, फिनोफ्थलीन हो गया आपके पास, ये सारे कैसे हैं, आर्टिफिशियल हैं। अगले की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर बारह आपके पास, क्वेश्चन नंबर बारह फटाफट से आंसर दीजिए भैया, आप जल्दी से जल्दी आंसर देते रहिए। अगले क्वेश्चन पे आ जाइए आप। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें हम, नीले लिटमस को लाल कर देता, turn blue litmus red. Vipin भाई टेलीग्राम का लिंक बताने की जरूरत नहीं, फिजिक्स अड्डा टू फोर सेवन सर्च कर मिल जाएगा। आंसर क्या होगा आपके पास, नीले को जो लाल कर देता वो कैसा रहता है, एसिडिक आपका रहता है। लाल को नीला कर दे बेसिक, ये बताने की जरूरत नहीं थी। ये आपके पास क्वेश्चन नंबर तेरह मानो आप, ये वाला क्वेश्चन नंबर तेरह आपके पास। हाँ टॉपिक वाइज अंजलि सारा कंप्लीट करवाएंगे, देखिए उसके लिए निश्चिंत रहिए, लेकिन सारा अभी क्यों कर रहे हो भाई, अपने पास एटलीस्ट एटलीस्ट उन्नीस दिन तो नवंबर के बचे हैं, और शायद पांच सात दिन दिसंबर के भी मान लो, या अठारह से बीस दिन आप मान लो। टॉपिक अपने पास अठारह है भी नहीं, टॉपिक के सारे आपके बारह तेरह टॉपिक है बस टोटली, उस पर खेलना आपको। तो एग्जाम की डेट आ जाने दो, एग्जाम का एग्जैक्ट ये आ जाने दो, इस दिन सर एग्जाम है, तो एग्जाम से पहले दो मैराथन ली और काम कंप्लीट। जल में घुलनशील को हम नाम देते हैं सर एल्कली, और अल्कली को अगर पीरियोडिक टेबल में बात करूं तो ग्रुप वन, ग्रुप वन में क्षारीय धातु अल्कली मेटल होते हैं। जनरली ये जो बनाती है वो आपके पास, जैसे इन अल्कली की बात करूं मैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड आपके पास, लिथियम हाइड्रोक्साइड आपके पास, ये वाले पार्ट, ठीक है, और दूसरे अल्कली अर्थ मेटल आपके पास। Question number fourteen, question number fourteen, सभी एसिड जल में घुलकर प्रदान करते हैं, यानी कि वो एलिमेंट जो सब में कॉमन है। सोनाली एस्टेट की जो क्लास होती है अभी सर ले रहे हैं, बायोलॉजी चल रही है, उसमें सिक्स पी एम क्लास होती है एस्टेट की, सिक्स पी एम क्लास होती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का आपका आंसर क्या होगा, एच पॉजिटिव आयन। उसके बाद हमसे पूछा गया है सर टेस्ट ऑफ बेस, आपके पास बेस का टेस्ट कैसा होगा, क्षार का टेस्ट कैसा होगा। क्वेश्चन नंबर ये आपके पास हो गया कितना, फिफ्टीन।
क्वेश्चन नंबर 15, साक्षी एचपी टेट की अगर बात करें तो उसका पेड कोर्स आ रहा अभी, पेड कोर्स आ रहा है, वो एक बार आप ले लीजिए, उसमें सारी क्लास आपको सीक्वेंस से मिल जाएंगी। 15 की अगर बात करें तो टेस्ट में बीटर, और टच में अगर बात की जाए, टच कैसा तो सॉफ्ट होता है, साबुन की तरह, सॉफ्ट लाइक सोप, साबुन की तरह मुलायम होता है। अगले पे आ जाइए आप। अगर पानी के अंदर इनको मिलाया जाता है तो ये क्या करते हैं, किसका रिलीज करते हैं? क्वेश्चन नंबर 16 आपके पास, क्वेश्चन नंबर 16 आपके पास, फटाफट से answer. Yes Vinita, very good evening. देखो अंदर से कॉन्फिडेंस आ रहा होगा, एक बार ही आपने पढ़ा लेकिन सारे सही जवाब आपके आ रहे होंगे। यस, क्या होगा आपके पास, बेस की अगर बात की जाए तो OH नेगेटिव, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। क्वेश्चन नंबर 17 आपके पास, क्वेश्चन नंबर 17, इनडिफरेंट की बजाय आप कह सकते हो न्यूट्रल, न्यूट्रल आपके पास, उदासीन। लेकिन मैं इस आंसर से सहमत नहीं हूं क्योंकि सभी साल्ट नहीं हो सकते। जो कह रहे ना कि सभी लवण आपके पास ऑल साल्ट आर, तो ऑल साल्ट में मैं यहां से एक चीज से सहमत हो सकता हूं आपके पास कि ये इलेक्ट्रोलाइट होंगे, क्योंकि साल्ट किससे बनेगा सर? साल्ट बनेगा आपका एसिड से, जो कि H पॉजिटिव आयन रखेगा। साल्ट बनेगा बेस से, क्षार से, जो OH नेगेटिव आयन बनेगा आपके पास। और जहां आयन होते हैं वहां से विद्युत कंडक्ट करती है। तो जो ऑप्शन डी आप लेके चले, ऑप्शन डी नहीं हो सकता आपका। हाँ, ऑप्शन डी नहीं हो सकता, ये आप लेके चल सकते हो। ऑप्शन बी विद्युत अपघट्य आप ले सकते हो, इलेक्ट्रोलाइट आप ले सकते हो। इसमें देखो ऑप्शन बी और ऑप्शन सी की अगर बात करें हम, तो ये दोनों ऑप्शन आपके सही हैं। दोनों ऑप्शन, ऑप्शन बी और ऑप्शन सी दोनों सही हैं। तो आप बी और सी को दोनों को एक साथ मार्क करके चलेंगे क्योंकि इसके ऑप्शन थोड़े से प्रॉपर नहीं बने हुए हैं ऐसे क्वेश्चन में। ओके भी okay Anjali, thank you so much. अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। पीएच स्केल किसने दिया था? ये 1909 में। क्वेश्चन नंबर कितना है अपना? 18।
क्वेश्चन नंबर 18 आपके पास, पीएच स्केल का निर्धारण किसने किया था? पीएच स्केल गिवन बाय 1909 में पीएच स्केल किसने दिया था? 1909 में पीएच स्केल, क्वेश्चन नंबर 18 सर पीएच स्केल दिया था सोरेनसन ने। Your correct answer will be Sorensen. Question number 19 आपके पास, pH scale of pure water, pure water के बजाय ये कह सकता है न्यूट्रल, न्यूट्रल की बात कर सकता। उदासीन के लिए पीएच मान क्या रहेगा आपके पास? पीएच मान क्या रहेगा आपके पास? तो सर पीएच मान रहेगा हमारा 10 की पावर माइनस सात। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20 आपके पास, एसिडिक के लिए देखो ये ऑलरेडी हो चुका है, इसको 20 का नाम मत दो, क्वेश्चन भी खराब मत करो, 7 से कम, हाँ ये ठीक है, इसको क्वेश्चन नंबर 20 का नाम दो आप। ये क्वेश्चन नंबर 20 आपके पास, यहां आंसर करना स्टार्ट करो। क्वेश्चन नंबर 20 यहां आंसर करना स्टार्ट करो। देखो यहां एक चीज एडिशनल आप क्या कर सकते हो कि जब आपका HNO3 अभिक्रिया करता है, जब नाइट्रस ऑक्साइड, ये सॉरी आपका नाइट्रिक एसिड अभिक्रिया करता है, नाइट्रिक अम्ल अभिक्रिया करता है, तो यहां से कौन सी गैस आपकी निकलेगी सर? यहां से गैस निकलेगी हमारे पास which one sir? Oxides of nitrogen निकलेंगे, नाइट्रोजन के ऑक्साइड निकलेंगे, ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन। लेकिन अगर यहां ऑक्साइड ऑफ नाइट्रोजन मेंशन नहीं है और मैक्सिमम की बात की गई, सभी की तो लिखा गया है आपके लेवल पे, आगे जाके देखोगे तो एक्सेप्शन भी है इसका। सभी के लिए अगर बात की जाए तो आपका आंसर क्या होगा सर? सभी के केस में आप आंसर हाइड्रोजन लेके चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 20 के लिए आपका आंसर क्या रहेगा sir? Your answer will be 1। CTET के बाद एमपी वगैरह की दे सकते हैं। बोलो भाई देखो एग्जाम आपका ctet अलग एग्जाम है, एमपी टेट अलग एग्जाम है आपके पास। सोनिया बिल्कुल आपने बड़ी अच्छी बात कही है, लेकिन अगर आपने मेरे प्लेलिस्ट चेक की हो एक बार तो मैंने आपको एसिड बेस साल्ट करवा दिया, मैंने आपको सोलर सिस्टम करवा दिया, मैंने आपको पीरियोडिक एलिमेंट्स के बारे में बता दिया, मैंने आपको लाइट का चैप्टर करवा दिया। इतने चैप्टर आपके हो चुके हैं, मैग्नेट, मोशन और ऐसे करके 5 से 6 चैप्टर और करवाने बस। हाँ बिल्कुल आपको कंप्लीट साइंस मिलेगी साक्षी। यहां से ब्लड की अगर बात करें या आंखों के आंसू की बात करें, ब्लड हो गया या आपके पास टीयर आंसू हो गए आपके पास, उनका पीएच मान क्या होगा? उनका पीएच मान क्या होगा? मयंक भाई मैराथन प्रॉपरली काम करती है एग्जाम के एक वीक पहले। आज की मैराथन वहां तक क्या क्या सीखोगे? और मैराथन में सारा सिलेबस खत्म करवा दिया, बाद में क्या पढ़ाएंगे आपको रोजाना, कैसे मुलाकात होगी आप लोगों से?
दूध का, और दूध में भी आप जनरली लेके चले फ्रेश मिल्क का, पीएच वैल्यू ऑफ मिल्क। चलिए thank you Alok, thank you so much. ये सारे क्वेश्चंस वो हैं जो मैंने आपको मेंशन किए, मैंने आपको एक्सप्लेन किए हैं, और यही गलती प्रियंका उस दिन भी कर रहे थे बच्चे। ये आपका क्वेश्चन नंबर 22 हो गया, यही गलती उस दिन भी कर रहे थे। अब जिन्होंने क्लास अटेंड की है, वो पुरानी क्लास एसिड बेस साल्ट देखा, वो ये आंसर नहीं दे रहे हैं। उनका आंसर क्या है? 6.6 आपके पास। देखिए आपका जैसे जो बाइल जूस की बात करें, बाइल जूस पित्तरस की बात करें तो वो लगभग आपके पास क्या रहेगा, 8 के आसपास। अगर ये ब्लड की बात करता है तो 7.4, और अगर ये दूध की बात कर रहा है तो 6.5 या 6.6 आप लेके चलते हो। आगे देखिए आपके पास बड़े क्वेश्चंस फटाफट से। केमिस्ट्री और बायोलॉजी नहीं पढ़ाइएगा अंजलि, कौन कह रहा भाई chemistry biology acid base salt और किसका था, कुछ भी मतलब यार। आगे बढ़ते हम, आपको हल्दी का गाढ़ा पेस्ट दिया गया, यानी कि हम बात करें किसकी, हल्दी के, टर्मरिक की बात करें। क्वेश्चन नंबर आपके पास कितना हो गया, 23। तो हम हल्दी की बात करें तो हल्दी आपका एसिड बेस इंडिकेटर है, तो बताइए कौन सा ऑप्शन आपके पास सही रहेगा कि एसिड के साथ ये कौन सा रंग देगी और बेस के साथ कौन सा रंग देगी, ये आपको पहचानना है। क्या दोनों में पीला रंग देगी या एसिड में पीला और बेस में लाल। जैसे आपको पता ना, सफेद कपड़े पर सब्जी के कुछ दाग अगर कुछ बूंद भी गिर जाए, जब उसको साबुन से धोते हो तो खून जैसा लाल दिखाई देता है। तो वो जो दाग बना है या खून जैसे लाल, वो हल्दी के कारण है। तो येलो इन एसिड और रेड आपका इन बेस के केस में, ठीक है। ऑप्शन बी आपका सही है। ऑप्शन बी 23 का जो आंसर बी करे डेफिनेटली सही है। बबीता पेड बैच में एक बार आपका बायोलॉजी कंप्लीट हो जाए, उसके बाद फिजिक्स केमिस्ट्री मैं पढ़ाऊंगा उसी टाइम पे जिस टाइम पे मैडम पढ़ा रही है। चलिए आगे बढ़िए, आपके पास क्या दिया गया 2005 के अनुसार आपका एनसीएफ 2005 के अनुसार आपको बताना है। एनसीएफ 2005 जब भी लिखा हो, पहली बात वहां ग्रेडिंग नहीं होगी, दूसरी बात वहां याद नहीं करना है, तीसरी बात जो भी आप पढ़ोगे उसको एनवायरमेंट से रिलेट करना है, चौथी बात पनिशमेंट नाम की कोई चीज नहीं होगी, पांचवी बात सब स्टूडेंट को बराबर का मौका दिया जाएगा, छठी बात कि आप जब बच्चों को पढ़ा रहे हो तो आपकी जो मानसिकता है ये खुली होनी चाहिए, एकदम से डाइवर्जेंस होना चाहिए उसमें। तो क्वेश्चन नंबर आपके पास 24, चौबीस का आंसर दीजिए। उच्च शिक्षा में किस पे बल देना चाहिए आपके पास? ये चौबीस ही है ना आपके पास, तेईस चौबीस, हाँ ठीक है। देखो एग्जाम का तो कोई लेना देना है ही नहीं। आपका आंसर क्या रहेगा? Related learning of outside life, आपका आंसर रहेगा ए। चौबीस का आंसर ए रहेगा, ध्यान से आंसर करना। यस डेफिनेटली जिनका भी आंसर ए आ रहा है एकदम से परफेक्ट आंसर है। पिंकी क्लास ने ये क्लियर नहीं दिख रहा, एक बार अपने फोन के अंदर आप क्वालिटी इंप्रूव कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर 25 आपके पास, क्वेश्चन नंबर 25 कि आंख के बारे में बता रही है, उसके बाद गृह कार्य इससे संबंधित, यानी ये भी एनसीएफ 2005 पे ही बेस्ड क्वेश्चन आपके पास। क्लियर नहीं भाई, यहाँ तो स्क्रीन पे क्लियर नजर आ रहा है, थोड़ा बहुत नेटवर्क इश्यू हो गया होगा, एक बार चेक करो। क्वेश्चन नंबर 25 की हम बात करें, यहां से यहां से कहा गया है कि गीता कक्षा आठ के छात्रों को मानव नेत्र के विषय में पढ़ाने के पाठ योजना बना रही, नीचे कौन से सम्मिलित, एक चीज यहां से ध्यान देना, एक चीज यहां से, नीचे दिए गए क्रियाकलापों में से किसे पाठ में सम्मिलित करने पर, यानी कि पहले जो चीजें हैं आपके पास उससे एडिशनल करना है आपको। तो एक चीज तो ये दो तो हटा दो, इसका एनसीएफ 2005 से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। क्या चीज और ऐड कर दे, क्या चीज और ऐड कर दे कि वो और अच्छा इंप्रूव करे, और अच्छा इंप्रूव करे। सी या डी, देखो एक बार दोनों को देखो आप, क्योंकि ये अच्छा सवाल है। जब भी आपके पास इस टाइप के सवाल आएंगे तो उसमें आप देखोगे सी या डी आपके पास, तो उसमें आप ये देखोगे कि क्या चीज स्टेटमेंट को एक एक को क्लियर कर रहा है। पहले तो बात ये देखिए आपके पास कि क्लास कौन सी है, आठ है, ठीक है, कि छात्रों को मानव नेत्र विषय को पढ़ाने के लिए, एक चीज यहां ध्यान देना, समझाने के लिए, याद रखने के लिए या जीवन में आगे आने के लिए नहीं कर रहा है, पढ़ाने के लिए पाठ योजना बना रही है। अभी पाठ योजना पढ़ाने के लिए पाठ योजना बन रही है, तो यानी कि जैसे मैं आज आपको कोई टॉपिक पढ़ाने आ रहा हूं तो मैं उसमें क्या ऐड करूंगा, अभी योजना बन रही है, अभी पढ़ाया नहीं जा रहा है, अभी योजना बन रही है। उसके बाद आपसे कहा कि पाठ अधिक प्रभावशाली बन सकता है और छात्रों के संबंधित छात्रों से संबंधित संकल्पनाओं को अच्छी तरह समझने में सहायता करता है। यानी कि आप बात की है कि देखो ये अगर आपने डी ऐड कर दिया, मान लो कि ये डी ऐड कर दिया, इससे क्या हुआ, पढ़ाना आसान हो गया, लेकिन पहले से आपको कितना आता था, पहले से स्टूडेंट को कितना आता था, ये आप नहीं जान पाओगे। सामरा यूट्यूब पे मेरा टाइम है रात 10 बजे, तो ज्यादा बेहतर आंसर, देखो आंसर डी गलत नहीं मानूंगा मैं, लेकिन ये जो लाइन इसने कहा छात्रों से संबंधित संकल्प, ये संकल्प जो यानी कि उनकी जो इंग्लिश में अगर कहूं मैं कि वो कितना जानते हैं उस चीज को समझने के लिए अच्छी तरह समझने में सहायता करता है। तो हम छात्रों से कब इंटरेक्ट कर पाएंगे? यस, आंसर आपके पास क्या होगा, सी। डी ऑप्शन कब आ रहा है आपका? डी ऑप्शन आपका तब आ रहा है जब उसको सिर्फ पढ़ाना है, लेकिन वो एक लाइन और ऐड करके चल रहा है, जो मैंने रेड लाइन मार्क किया है, यहां से शायद आपका आंसर चेंज हो जाएगा। यस डेफिनेटली 25 का आंसर क्या होगा आपका, सी होगा। तो जब क्वेश्चन बड़ा हो तो हर एक लाइन पे हमें फोकस करना पड़ता है। क्वेश्चन नंबर 26 आपके पास, साइंस टीचर है, ठीक है, साइंस टीचर है तो वो किस पे बिलीव करेगी? देखो साइंस टीचर की एक अच्छी खासियत क्या है, वो experiment, experiment, environment, experiment, environment, interaction, इन वर्ड को तो आपको ऐड करना है। ये तो वर्ड होंगे तो आंसर आने का चांसेस पूरा पूरा है। और क्या क्या वर्ड नहीं आना चाहिए, तो देखिए यहां से नोट्स बनवाना, नोट्स, मेमोरी यानी कि मेमोराइज ये याद करना, ये साइंस टीचर का काम। डिसिप्लिन, डिसिप्लिन ये साइंस टीचर के अच्छे गुण नहीं हैं। नोट्स बनवाना, याद करवाना और डिसिप्लिन में रखना ये अच्छे गुण नहीं है। इसमें ओपन एंडेड क्वेश्चन देके डाइवर्जेंट थिंकिंग आपके पास, और यहां पे आपके पास कन्वर्जेंट थिंकिंग जो आपको हटा देनी है। तो यहां से देखिए आपके पास आंसर क्या होगा, देखिए इनमें से कौन सा अप्रोच आपके पास साइंस टीचर का हो सकता है। मेंटेनिंग परफेक्ट डिसिप्लिन पहले से ही हट गया ये आपके पास। सिलेबस कवरिंग, तो यहां आता आपका सिलेबस कवरिंग, सिलेबस से कोई लेना देना नहीं है तो ये भी नहीं होगा आपके पास। हाँ, स्टूडेंट को इंटरेक्शन के लिए इंकरेज करना ये सही है, ये स्टेटमेंट सही है। डिफिकल्ट क्वेश्चन पेपर, अरे यार क्यों बकवास कर रहे हैं, आपका आंसर क्या हो जाएगा, C. Your correct answer will be C. Yes, चलिए आगे बढ़ते हैं। 26, यहां 27 की बात करते हैं हम, 27 की बात करते हैं, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते और एक एक चीज को समझते हैं। यानी कि सोलर सिस्टम वाले में जो आपको क्वेश्चन करवाया गया था कि किसके कोई प्राकृतिक उपग्रह नहीं है, जल्दी जल्दी एक बार आंसर करें आप। क्वेश्चन नंबर 27 का answer. Thank you Kanak, thank you so much. फटाफट से 27 का आंसर आपके पास। तो सर याद ही रख लेते हैं हम, 8 तो है ही। जैसे आपके पास मरकरी 0, वीनस 0, अर्थ 1, मार्स 2, ये तो हो गए 4 इनर प्लेनेट, ये एस्ट्रॉइड बेल्ट। फिर आपके पास जुपिटर 80, सैटर्न आपके पास 83, यूरेनस आपके पास 27 और नेपच्यून आपके पास 14। ये ग्रह गैसीय ग्रह हैं तो इनसे उपग्रह ज्यादा बने हैं, बनते रहेंगे। ये चट्टानीय हैं तो इनसे कम है और कम ही रहेंगे। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? वीनस। 27 का आपका शुक्र हो जाएगा। क्लियर है सबको? आगे बढ़िए, 28 की बात करते हैं हम। डिस्टिल्ड वाटर की बात की गई, यानी कि प्योर वाटर की बात की गई है, डिस्टिल्ड वाटर की बात की गई है, H2O, जो कि आयन में नहीं टूटता है। जब तक इसमें अशुद्धियां नहीं होंगी यह आयनित नहीं होगा। यस, फटाफट से आप आंसर करें। क्वेश्चन नंबर 28 का आपके पास, ये गलत होने वाला क्वेश्चन है आपका। ये विद्युत चालक है जो ए आंसर कर रहे हैं भाई, फिर आपने क्लास प्रॉपरली पढ़ी नहीं है, आप रेस्ट कर रहे थे उस टाइम पे। गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी कैसे यार, क्यों मजाक कर रहे हो? साइंस का मजाक मत बनाइए। जो पुअर कंडक्टर कह रहे हैं my dear, ये पुअर कंडक्टर नहीं होगा, आपका सही आंसर होगा ये प्रॉपरली इंसुलेटर है। यानी कि अगर आपके पास डिस्टिल्ड वाटर है, डिस्टिल्ड वाटर ये मान लीजिए आपके पास डिस्टिल्ड वाटर है इस तरीके से, और यहां आपने क्या क्या करंट पास करवा दिया, यहां से करंट पास करवा दिया, और आप, आप मान लीजिए इस जल में जल समाधि ले रहे हैं, आप इसके अंदर भी बैठ गए तो आपको कोई समस्या नहीं है, आपको कोई समस्या नहीं होगी, क्योंकि ये क्या होगा, विद्युतीय कुचालक होगा। तो इसका जो सी करे वो ठीक करके आंसर बी कर लीजिए। आगे बढ़िए, वैज्ञानिक दृष्टिकोण की अगर मैं बात करूं, वैज्ञानिक दृष्टिकोण की बात की जाए तो आपको हमेशा ऐसा सोचना है कि कुछ नया कैसे खोजा जाए, कुछ ऐसा जो हम दैनिक जीवन में यूज करें और उससे बेहतर करें। जैसे एक चीज मैं आपसे बताता हूं कि अगर आप साइंस पढ़ रहे हैं या मैं साइंस पढ़ा रहा हूं, पहले जब हमारे पास व्हाइट बोर्ड से पहले की बात करूं तो ब्लैक बोर्ड हुआ करते थे, चौक से लिखते थे, फिर व्हाइट बोर्ड मार्कर आया, फिर उससे लिखते हैं। अब हमारे पास डिजिटल बोर्ड और ये इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम आ गया है। इन फ्यूचर आपके पास वीएफएक्स आ रहा है। वीएफएक्स की सहायता से आपके पास या आपके पास इस तरीके की जो टेक्नोलॉजी आ रही है उसकी सहायता से आपको पढ़ाया जाएगा। उससे आगे क्या, तो कुछ ऐसा देखना कि एकदम से व्हाट टू बी नेक्स्ट, आगे क्या। तो अधिक सीखने की उस ये आपके पास नहीं है तो ये सही है आपके पास, ये तो होना चाहिए, ये तो होना चाहिए। अच्छा, ये कठिन कार्य का कोई काम नहीं है, यानी कि इस क्वेश्चन का क्वेश्चन नंबर आपके पास कौन सा था, उनतीस। उनतीस का सही आंसर आपका होगा सी, उनतीस का सही आंसर होगा सी। अब यहां से हम बात करें प्रिजर्वेटिव यानी कि खाने को खराब होने से बचाना, जैसे ये काम आपका तेल भी कर सकता है, वो पैकिंग वाले आइटम होते हैं वहां नाइट्रोजन गैस भी इसका काम कर सकती है, नाइट्रोजन गैस फूड आइटम को जो पैकिंग आइटम्स होते हैं उसमें। लेकिन अगर इनमें से बात करनी हो तो हम क्या लेके चलेंगे, sodium benzoate, aluminium sulphate, sodium chloride. देखिए अगर आप, मैं बात करता हूं आपके मीट वगैरह की, लंबे समय तक प्रिजर्व करना तो हम इसकी सहायता ले सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ पर्टिकुलर मेंशन नहीं है तो आपका क्या हो जाएगा answer, sodium benzoate. Question number 29 है ये, अब सॉरी क्वेश्चन नंबर 30 आपका, 30 इसका आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, ए। 30 का आंसर क्या हो जाएगा आपके पास, A, yes definitely sodium benzoate. आगे बढ़ते आपके पास टार्ट्रिक एसिड किसमें पाया जाता है, Tartaric acid will be found in, किसमें पाया जाएगा टार्ट्रिक अम्ल आपका? जल्दी जल्दी करके आंसर करना स्टार्ट कीजिए भाई, थोड़ा सा स्पीड बढ़ाइए आपका। चलिए सर आंसर दे दिया होगा। एक क्वेश्चन नंबर आपका 31 है, 31 का आंसर आपके पास, ये तो सीट्रिक हो गया, ये नहीं लेके चलेंगे। कच्चे अंगूर में, इमली में, कच्चे अंगूर में हो गया, इमली में हो गया, जहां ऑप्शन डी है वो सही है, डी है वो सही है, तो आपका ये आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी एंड डी, यानी कि सेकंड पार्ट आपके पास। नहीं अंगूर में टार्ट्रिक है भाई, इसको नहीं नकार सकते आप। कच्चे अंगूर में टार्ट्रिक और पके हुए अंगूर में ग्लूकोज होगा आपका, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन पे आ जाइए। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है आपसे, ये आपकी कह रहा है कि न्यूटन के गति के पहले नियम के अनुसार यदि कोई वस्तु गतिज अवस्था में है तो उस पर कितना बल लगाएं कि वो अपनी गतिज अवस्था में बनी रहे।
अंजलि कंप्लीट आएगा आपके पास, बस थोड़ा सा पेशेंस रखिए, क्योंकि एग्जाम का जो लास्ट वीक होगा ना, लास्ट वीक हम पूरा एक जो कहते हैं कि पूरे जोश जुनून और उन चीजों के साथ। अभी क्या है कि हमें आदत डालनी पड़ने की। आपका जो सिलेबस है जितना आप हवा बना रहे हो उसका मुश्किल से एक परसेंट सिलेबस है बस आपका, इतना सा सिलेबस है। लास्ट में एक दो सेशन आपके ऐसे होंगे कि आपका 50 से 70 परसेंट पेपर तो उन दो सेशन में से ही आ जाएगा आपका। खैर उन पे नहीं जाएंगे, पहले थोड़ा सीखेंगे, क्योंकि आगे आपको भी बच्चों को पढ़ाना, उनके भविष्य की चिंता मुझे, आप तो अपना बना ही लोगे। आंसर क्या होगा आपका? जीरो न्यूटन, क्योंकि जब तक हमें उसमें कोई छेड़खानी करनी ही नहीं है तो हम बल क्यों लगाएं। और ये किस कंसेप्ट के अनुसार है आपका? ये न्यूटन के गति के कंसेप्ट के अनुसार, आप गति के पहले नियम के अनुसार है। 32 आपका हो गया ऑप्शन सी। 33 आपके पास, 33 राइबोसोम्स का संबंध इनमें से किससे है? क्वेश्चन नंबर 33 आपके पास, माइटोकॉन्ड्रिया में जो एनर्जी स्टोर होती है in the form of ATP, इसी को आप पावर हाउस का नाम देते हो, पावर हाउस ऑफ बॉडी आपके पास। इसी तरीके से राइबोसोम्स आपके पास, राइबोसोम्स इनका संबंध, यस आपका आंसर क्या होगा? रिकवरी ऑफ, ये मैं कह सकता हूं डैमेज सेल आपके पास, न्यू सेल की फॉर्मेशन, या बॉडी में ग्रोथ की बात करें हम तो वहां प्रोटीन की हमें जरूरत होती है। और प्रोटीन किस रूप में टूटेगा? अमीनो एसिड के रूप में टूटता है। 33 के बाद आपके पास आता है क्वेश्चन नंबर 34। अब ऐसे न्यूमेरिकल देखते हैं जो डरने वाले वो फटाफट से बिल्कुल विनीता कंप्लीट आपका सिलेबस दिया जाएगा। ये कह रहा है कि आवृत्ति दो हर्ट्ज है, इसका मतलब एक सेकंड में वो कितना काम करता है? सर एक सेकंड में दो काम करता है, दो बार रिपीट करता है अपने आप को, तो वो 16 सेकंड में कितनी बार रिपीट करेगा? एक सेकंड में दो बार रिपीट करता है तो 16 सेकंड में कितनी बार करेगा सर? 32 बार करेगा वो काम। ये 62 के बजाय आपका ऑप्शन क्या होना चाहिए था? 32। आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? अब ऐसे ऐसे न्यूमेरिकल में स्टूडेंट के कमेंट आते हैं कि सर न्यूमेरिकल नहीं हो रहा। यार कमाल की बात है, एक सेकंड में कोई काम दो बार हो रहा तो बताइए 16 सेकंड में कितनी बार होगा? देखो सच बताऊं, आपका जब पेपर देखते हैं, पेपर सोल्व करते हैं, तो हमें ऐसा महसूस होता है, बस कुछ महसूस ही नहीं होता, ऐसा मान लो इस लेवल के सवाल, यार कुछ तो शर्म करो। आगे आपसे कहा गया है टेडपोल, मेंढक वाला देखा होगा आपने, फर्टिलाइजेशन देखा होगा आपने। फर्टिलाइजेशन आपके पास एक्सटर्नल और इंटरनल दो टाइप आपने देखे होंगे। फर्टिलाइजेशन आपके पास निषेचन बोलते हैं I think इसको हिंदी में, तो फर्टिलाइजेशन एक तो होता है एक्सटर्नल, जैसे मेंढक में आपने देखा है, एक होता है इंटरनल, जैसे ह्यूमन में आपने देखा है, ये आपके पास। तो यहां ये क्या कह रहा है क्वेश्चन की अगर बात करें कि जो टैडपोल होंगे उन्हें ग्रो करने के लिए किसकी जरूरत होगी, तो सर क्वेश्चन नंबर 35 का आंसर आप क्या लेके चलोगे? Sir that will be iodine. क्या होगा आपके पास? आयोडीन। भाई 54 कहां से हो गया प्रतिभा, कुछ ज्यादा स्पीड से चल रहे हैं। 35 आपके पास क्वेश्चन, प्लास्टिक की प्रॉपर्टी क्या है, प्लास्टिक के गुणधर्म क्या है? सीमा आपका सिलेबस कंप्लीट दिया जाएगा आपको। सलविंदर कुछ ज्यादा तो मुझे समझ आ नहीं रहा है भाई, पंजाबी थोड़ा बहुत बोल लेते हैं लेकिन पढ़ना लिखना अभी नहीं सीखा है, कोशिश करें सीखने की। तो तुसी सानू अगर हिंदी च दसोगे तो हो सकता है हमारे लिए आसान हो। अच्छा, सत श्री अकाल, thank you so much, सत श्री अकाल आपको भी। चलिए आगे बढ़ते हैं आपके पास, ठीक है। क्या है आपके पास? उष्मा का सुचालक, देखिए टिकाऊ है, ठीक है, वजन में हल्के हैं और अभिक्रिया नहीं करते, ये सबसे बेहतर है आपके पास। ऑप्शन नंबर सी आपका सही है क्वेश्चन नंबर 35 में। क्वेश्चन नंबर 36 की अगर बात करूं मैं, पोलियो का कारण क्या है, पोलियो किस कारण से होता है? क्वेश्चन नंबर 36 की बात की जाए, डिजीज की अगर बात करें आपसे, फंगस के कारण, बैक्टीरिया के कारण आपके पास, जैसे हम बात करें खांसी वगैरह है, ये हो गया आपका, प्रोटोजोआ मलेरिया हो गया आपके पास, कोरोना वायरस हो गया आपके पास, ठीक है। आंसर क्या बन जाएगा इसके लिए? सर आंसर बनेगा आपका बी वायरस, 36 का बी वायरस आपका आंसर रहेगा पोलियो के लिए। बैक्टीरिया नहीं भाई, नहीं, गलत कर रहे हो, बैक्टीरिया आप वायरस पे जाइए। इनमें से कौन सी धातु जो वायु में रखने पर जलना शुरू कर देती है, इसी वजह से उसे हम पानी में ना रख के, वायु में ना रख के उसे हम कैरोसिन तेल में रखते हैं। तो कौन सी धातु ऐसी है जो पानी से हल्की है, कैरोसिन में उसे रखा जाता है, हवा के साथ अभिक्रिया करके जलना शुरू कर देती है? कौन सी धातु होगी आपके पास? ये क्वेश्चन नंबर हो गया आपका 37, 37 आंसर क्या होगा आपके पास? सर आंसर होगा आपके पास सोडियम। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक समतल तल पर बॉल लुढ़कते हुए गति कर रही है। अच्छा देखो यहां से क्या कहा गया है आपके पास, किसी आनत समतल, यानी कि यहां से इंग्लिश की अगर मैं बात करूं, डिस्क्राइब दो इंक्लाइंड प्लेन पे, जैसे मान लीजिए ये प्लेन है, यहां से कोई वस्तु गति करे तो एक तो इसकी गति होती ऐसे, ये जो रोटेशन की बात करें, और एक गति होती है कि आगे की ओर जाती है। तो रोटेशनल मोशन और ट्रांसलेटरी मोशन दो टाइप के मोशन होते हैं यहाँ पे, ठीक है। डायग्राम आपने देख लिया है। दूरी करते और आनत के समतल कोण, भाई जितना ज्यादा ये कोण होगा उतना ये तेजी से चलेगी, उतना जाके आगे गिरेगी आपके पास। के संबंध एक ग्राफ दिया गया है, ठीक है। निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है आपके पास? क्या ये कम्युनिकेशन का? नहीं भाई, कम्युनिकेशन तो हो ही नहीं सकता। तो अब आपके पास देखिए, अनुमान लगाना, परिकल्पना करना, या फिर आपके पास व्याख्या करना। क्वेश्चन अच्छा आप मान सकते हो इसे। नहीं, जो आंसर बी दे रहे हैं my dear friends, इसमें थोड़ा सा चेंज कीजिए आप। क्वेश्चन नंबर 37 का आपका जो आंसर होगा, 37 है 38 है, 38 का, 38 का आंसर आपके पास क्या होगा? देखिए इस तरीके से हम अनुमान लगा लेते हैं। और एक क्वेश्चन और इसमें मैं ऐड करना चाहूंगा आपसे, अगर दिया जाए एक ठोस गोला, ध्यान देना इधर, एक सॉलिड स्फीयर, एक होलो स्फीयर और एक रेक्टेंगल आयत, तीनों को अगर आप किसी सतह पे इस तरीके से एक जगह से वो करते हो, एक ठोस को, एक खाली आपका ये जो, और एक आयत को आप एक ही जगह से करते हो, तो कौन सबसे पहले पहुंचेगा आपका? ये ठोस वाला सबसे पहले पहुंचेगा आपके पास। ये चीजें तो यहां से हम बात करते हैं कि कौन सा ज्यादा बेहतर वर्ड है इसके लिए, कि इसको देख के आप आइडिया लगा सकते हो, शेप देख के। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। ये ऐसा क्वेश्चन है, इसका एक बार आप स्क्रीनशॉट ले ले, मैं साइड हो जाता हूं। अच्छा क्वेश्चन आपके पास है, इसका आप आंसर ए लेके चलेंगे। अगर पूरे पेपर में बात करूं तो एक दो सवाल ऐसे हैं जो सच में सवाल हैं, बाकी तो मजाक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 39 आपके पास, क्वेश्चन नंबर 39 आपके पास क्या होगा वो आपको देखना है फटाफट से। देखिए यहां से ये कह रहा है कि अगर मैं अपने कान पटरी पर लगा के सुनता हूं तो मुझे पटरी पे आवाज ज्यादा तेजी से सुनाई देगी। तो मैं ये जानता हूं कि वेलोसिटी ऑफ साउंड सॉलिड के अंदर जो होगी, ठोस के अंदर, लगभग ये 5 से 6 हजार मीटर पर सेकंड है, और एयर के अंदर जो होगी वो आपके पास रहती है 332 मीटर प्रति सेकंड, 0 डिग्री सेल्सियस पे। और यहां आप मान लीजिए लोहे के अंदर लगभग लगभग आप 5000 मान लीजिए, 5000 मीटर प्रति सेकंड। स्टील में तो लगभग 6000 चली जाती है। स्टील की बात कर रहा है, स्टील की पटरी है तो इसको 5 के बजाय 6 कर लो आप, ये सही है।
तो अब आपको देखना कि जहां स्पीड ज्यादा होगी वहां जल्दी सुनाई देगा। तो ये तो हमारा रिजल्ट या कंसेप्ट। प्रैक्टिकल हम क्या कर रहे हैं, प्रैक्टिकल हम अपना कान ट्रेन के पटरी पे रख रहे हैं। तो ध्यान से देखिए, मैं आने वाली ट्रेन की ध्वनि पटरी पर जल्दी सुन लेता हूं, ये बात सही भी है और ये बात हम ऑब्जर्व भी करेंगे। तो ए आपका ऑब्जर्वेशन है, ए ऑब्जर्वेशन हो गया। इससे मैं क्या कह सकता हूं कि गैस में जो चाल होगी गैस की तुलना में ध्वनि ठोस में अधिक रहती है, सही है। वायु की तुलना में स्टील में अधिक चाल होगी, यह भी सही है। दोनों स्टेटमेंट सही है। यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा सर, आंसर डी हो जाएगा आपके पास, आंसर डी हो जाएगा आपके पास। जो बी आंसर करे भाई आंसर को डी कर लीजिए। बी आंसर में आप जो कह रहे हैं कि सी इज ऑब्जर्वेशन, ये भी सही है। देखो ये वाली बात उसने खुद से थोड़ी ना ऑब्जर्व की है। जैसे मैंने कहा कि स्पीड ऑफ साउंड हवा में 332 मीटर पर सेकंड है, तो मैं खुद कोई फीता लेके थोड़ी ना गया था। तो ये तो कंक्लूजन में आएगा आपके पास, रिजल्ट में आएगा। आंसर आपका डी होगा। क्वेश्चन नंबर 40 पे आते हैं आप, क्वेश्चन नंबर 40 पे आते हैं। ऑन एन एवरेज हम एक मिनट का एक क्वेश्चन लेके चल रहे हैं। हमें पूरी क्लास में अपना 100 क्वेश्चन का टारगेट कंप्लीट करना है। अब यहां देखो, आपसे अगर कहा जाए कि save earth, sorry save water save earth की बात की जाए, पानी बचाओ, तो इस विषय में आप देखोगे क्या पोस्टर बनवाने से अच्छा होगा? सर पोस्टर तो रेलवे स्टेशन पे जो दीवारों पे बने होते हैं, निबंध लिखवा के सर ये किताबों में बहुत ज्यादा लिखा हुआ, तो इनसे तो हमें फायदा हुआ नहीं। अब आपके पास दो हैं, इस पे पहले का आपके पास कोई बहुत ज्यादा स्कोप है नहीं। आप ये करोगे कि या तो एक्टिविटी के माध्यम से या उनको कुछ ऐसे चीजें सिखा के जल का महत्व समझा दे आप, तो आपके लिए सही हो जाएगा, आपका काम पूरा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी। अगले पे आ जाइए, इसको एक बार प्रॉपर तरीके से आप पढ़ लीजिए, बड़ा सा सवाल है, आप एक बार इसको प्रॉपरली पढ़ लीजिए। मैं एक मिनट में पानी पी के अभी आपके सामने आ रहा हूं। पूरे तरीके से तैयारी से आप इसे पढ़ें, एक सेकंड में आपके सामने आ रहा हूं बस।
अभी दे दिया आंसर, आ चुका आंसर। सर क्वेश्चन नंबर कौन सा था ये अपने पास? 41। क्वेश्चन नंबर 41 का आंसर, क्वेश्चन नंबर 41 का आंसर आपके पास क्या आएगा? देखिए कहना क्या चाह रहा है, पाचन पढ़ाने के लिए अध्यापक मानव शरीर का रेखा चित्र करता सभी अंगों को चिन्हित करके, ठीक है। कला को परखना, अध्यापक का उद्देश्य क्या है? मानव विद्यार्थी को पूर्ण पढ़ता ताकि, देखो मेरे हिसाब से इसका आंसर आपका क्या रहेगा? सी। आप लोगों का आंसर क्या आ रहा है एक बार कमेंट बॉक्स में चेक कर लेता हूं। आप लोगों का आंसर क्या आ रहा है? सबका सी आ रहा है। यार क्या बताऊं आपको, तो आप तो पहले ही पढ़े लिखे हैं, बस ये है कि आप लोगों से मुलाकात हो जाती है, दिन बन जाता है, इसी बहाने से आ जाता हूं मैं भी। फटाफट से आंसर दीजिए, आपके पास क्या दिया गया है? सात की बात कर रहा है, फोर्टी वन था ये, फोर्टी टू आपके पास क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर 42। देखो जब मैं यही चीज आपको फिजिक्स के पॉइंट ऑफ व्यू से समझाता हूं तो एक मेथड होता है आपके पास कन्वेक्शन। उष्मा को एक जगह से दूसरी जगह भेजने का एक माध्यम होता है संवहन। संवहन में आपसे कहा जाता है कि गर्म हवा ऊपर की ओर उठती है। संवहन विधि में हॉट एयर मूव अपवर्ड, गर्म हवा ऊपर की ओर उठती है, ये हम पढ़ते हैं। लेकिन ये बात है, मान लीजिए कि कक्षा नौ के बच्चे को आप सिखा दोगे, ग्यारह के बच्चे को सिखा दोगे, कक्षा सात के बच्चे को आप संवहन विधि के बारे में नहीं कह सकते। कक्षा सात वाले को तो कहोगे कि बेटा डेली लाइफ में देख, जैसे घर में चूल्हा जलाते धुआं ऊपर उठ रहा है। तो एक विज्ञान ये शिक्षक को क्या करना चाहिए? चर्चा के दौरान कम प्रश्न पूछने चाहिए, प्रश्न की तो कोई चर्चा ही नहीं है। सबको एक समान मंच पर प्रभावशाली चर्चा के लिए, हाँ ये वाला आप मान सकते हो। रुचि बनाए रखने के लिए उनकी प्रतिक्रियाओं को संवारना, ये भी आप मान सकते हो। चर्चा के अंत में बच्चों को सारांश, ये भी आपके पास सही है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा सर? आपके आंसर तो तीनों सही हो जाएंगे, बी सी डी। पहला गलत है, नंबर ऑफ क्वेश्चन की तो कोई चर्चा ही नहीं थी यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर 43 आपके पास, जब भी कोई एसिड या जब भी कोई बेस आपका अभिक्रिया करता है मेटल्स के साथ, बिल्कुल बिल्कुल देखो अभी एक बार जो गलती करनी है उसको कर लो, ये तीन चार बार रिपीट हो जाएंगे एग्जाम से पहले सारे क्वेश्चन।
क्वेश्चन नंबर 43 का आपका आंसर भी आपको पता है कि कौन सी गैस से पॉप की आवाज निकलती है। वो गैस के ना तो कोई स्मेल है, सिर्फ आवाज से पहचान सकते हो, ना उसकी स्मेल है, ना उसका रंग है, ना उसका कोई टेस्ट है, सिर्फ स्मेल से पहचान सकते हो। तो कौन सी गैस आपकी इस यूनिवर्स में सबसे ज्यादा पाई जाने वाली और इस यूनिवर्स की सबसे हल्की गैस, हाइड्रोजन गैस। 44 आपके पास। जब जल तरल से गैसीय चरण में होता है, यानी कि ये अवस्था परिवर्तन की बात कर रहा है, तो गैस ये ठोस में क्या होते हैं कि मॉलिक्यूल नजदीक नजदीक आपस में जुड़े हुए हैं। इसी को अगर आप द्रव में लेके आओगे तो ये इस तरीके से हो जाएंगे, इनका आयतन बढ़ जाएगा। ये यहाँ पे मान लो आप इस तरीके से, और अगर गैस की बात करोगे तो ये इस तरीके से फैल जाएंगे, इस तरीके से। तो इनके बीच की जो दूरी है वो उसमें बदलाव होगा, इंटरमोलिकुलर डिस्टेंस आपकी चेंज हो जाएगी और बढ़ जाएगी, चेंज भी नहीं मैं ये कहूंगा बढ़ जाएगी। क्वेश्चन नंबर 45 आपके पास, हाईएस्ट कैलोरीफिक वैल्यू किस ईंधन की होती है? हाईएस्ट कैलोरीफिक वैल्यू किस ईंधन की होती है आपके पास? Which fuel have maximum calorific value आपके पास? किस ईंधन की कैलोरीफिक वैल्यू सबसे ज्यादा होते हैं? यस, आंसर क्या होगा? हाइड्रोजन। फ्यूल ऑफ फ्यूचर आपके पास, फ्यूल ऑफ फ्यूचर आपके पास। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 46 की बात करते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 46 आपके पास, यानी फोटोसिंथेसिस की बात कर रहे हैं हम। क्वेश्चन नंबर 46 यानी फोटोसिंथेसिस की बात कर रहे हैं हम। देखिए आप, प्रकाश संश्लेषण की बात कर रहे हैं हम, तो प्रकाश संश्लेषण के केस में सभी रंगों के पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण होता है, ये 100% सही है। क्लोरोफिल की अनुपस्थिति से, से प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा, हरी पत्तियों में ही प्रकाश संश्लेषण होता है ऐसा नहीं है, केवल पत्तियों में होता है ऐसा भी नहीं है। आपका आंसर होगा 46 का आंसर ए। 46 का आंसर क्या होगा आपके पास? ए होगा। Yes, maximum student answer A करे, जो बी करे उसको सुधार लीजिए भाई। क्वेश्चन नंबर 47 आपके पास, क्वेश्चन नंबर 47, बिल्कुल सभी रंगों की पत्ती। देखिए यहां ये कह सकते हैं आप कि उसके लिए आपको क्लोरोप्लास्ट या कलर पिगमेंट होना जरूरी है, आप मान सकते हैं।
जो आपका क्रोमोप्लास्ट या आप ये कह सकते हैं ल्यूकोप्लास्ट आपके पास व्हाइट कलर के लिए। तो 47 का आपके पास आंसर क्या है कि भिंडी एक सब्जी है, नहीं ये एक फल है। तो इसमें फल कौन सा है सर? एक ही बार ये कह रहा फल है, एक ही बार ये कह रहा फल है। आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा सर? ऑप्शन सी आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 47 आपका हो गया। 48 पे चलिए, 48 आपके पास ये कहता है कि जब आपको गुस्सा आता है, शर्मिंदगी होती है, चिंता होती है, डर लगता है, तो उस समय आपके बॉडी को कौन कंट्रोल करता है? ये कहता है ना कि बस उसने मुझे कुछ कह दिया था, इस वजह से मेरा बीपी हाई हो गया, ये हो गया, वो हो गया, तहलका मच गया, बस इस तरीके का आपके पास। नहीं, थायरोक्सिन का आप ये कह सकते हो कि जैसे थायराइड ग्लैंड से जो ये होता है, इसका दो आप मान सकते हो। अगर इसका हाइपोसिक्रेशन होता है, सिक्रेशन कम होता है, तो आपके पास क्या आ जाएगा? बोनापन आ जाएगा, ड्राफिज्म आ जाएगा आपके पास। और अगर हाइपर सिक्रेशन होता है तो दानवपन आ जाएगा आपके पास। ठीक है, थायरोक्सिन तो मत लीजिए इसे, थायरोक्सिन आपका आंसर नहीं है। अगर ब्लड शुगर की बात की जाए, शुगर से रिलेटेड अगर ये कोई बात करता, ब्लड शुगर जो कि ग्लूकोज को बोलते हैं हम, तो वो ये हो जाता आपके पास। ठीक है, मेल फीमेल की बात करता तो हम एस्ट्रोजन पे जाते। अब आपके पास एकमात्र आंसर क्या बचा है? एकमात्र ऑप्शन बी आपके पास आंसर बचा है। क्वेश्चन नंबर 48 का आंसर क्या हो जाएगा आपके पास? बी, बिल्कुल। नेक्स्ट 49 के हम बात करते हैं कि इनमें से खुद से खाना बनाने वाला कौन है। तो यहां से पहले एलिमिनेट करूंगा मैं अमरबेल को, फिर जो आपका मशरूम होता है, खुम्बी बोलते हैं जिसको हम, वो भी आपका दूसरों पे निर्भर होता है, यानी कि ये वाला पार्ट। अब जो बच गया उसमें से आपको आंसर बताना है। बिल्कुल, देखिए कराने को ये सारे क्वेश्चंस हम सोल्व करवा चुके हैं, सारे क्वेश्चंस आपके ऑलरेडी हो चुके हैं। होता क्या है कि वीक में छह दिन पढ़ा के सातवें दिन हमें भी पता चलना चाहिए कि स्टूडेंट को कितना समझ आया। एग्जाम से पहले ये क्वेश्चंस या इस टाइप के बाद में जो क्वेश्चंस आपको करवाए जाएंगे, कम से कम एग्जाम से पहले तीन बार और मैं आपको रिवाइज करवाऊंगा। तो मैंने शायद डे वन में यही कहा था, डे वन में मैंने आपको यही समझाया था कि एग्जाम में क्या आएगा, कैसे पढ़ना है, वो चीज़ आप भूल जाइए, आप क्लास का मजा लीजिए, जो आपको समझ आ रहा है वो सीखिए और जो आपको आ रहा है उसका जवाब दीजिए, बस इससे आगे आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है।
क्वेश्चन नंबर 50 की बात करें हम तो ये आज ही के सेशन में हमने देखा डिस्टिल्ड वाटर आपका इंसुलेटर है। उसके बाद 51 की बात करें हम, 51 की बात यह है कि जैसे एक तरफ है मेरे पास एयर और एक तरफ है मेरे पास कांच। हवा ये जो माध्यम में प्रकाश की चाल वो किससे डिनोट करते हैं, वी से, और ये बराबर होता है निर्वात में प्रकाश की चाल जो कि तीन गुना दस की पावर आठ मीटर प्रति सेकंड है। और ये रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, जैसे एयर का अपवर्तनांक आप मान लीजिए 1.0003, कांच के लिए अपवर्तनांक 1.5, तो स्पीड कांच में कम होगी और एयर में ज्यादा होगी। एयर कैसा है, एक रेयरर मीडियम है, विरल माध्यम है, और कांच इसके तुलना में कैसा हो जाएगा, सघन हो जाएगा। ठीक है, तो यहां से देखिए आपके पास माध्यम ए सघन है तो माध्यम ए में स्पीड कम रहेगी, बी से प्रकाशीय रूप से सघन है तो माध्यम ए में स्पीड कम करनी, बी में ज्यादा, तो नीचे दो तो हटा दीजिए। माध्यम बी की अपेक्षा ए में गति अधिक है, ए में तो गति कम होनी चाहिए क्योंकि ये सघन है, बी में गति ज्यादा होगी। यस, 51 का आंसर आपका क्या रहेगा, बी। 52 के आंसर की बात करते हैं। 52 का आंसर देखिए, एक चीज मैं आपको बताऊं, एक वर्ड आता है फिजिक्स में एक्सेस प्रेशर करके, एक्सेस प्रेशर करके या इस नाम से एक वर्ड आता है, जो टीजीटी पीजीटी की तैयारी करे उनको पता भी होगा। ये जो बारिश की बूंद होगी, ड्रॉप अगर आप लेके चल रहे हो तो ये बराबर होता है delta P is equal to two T by R, इस तरीके से ये एक्सेस प्रेशर आपका होता है। जैसे इस बुलबुले में अंदर का जो दाब होता है वो ज्यादा होता है वायुमंडलीय दाब से, इस वजह से ये बुलबुला है। अगर बाहर का दाब ज्यादा होता तो इस बुलबुले को तोड़ देता हवा। अब यहां आ जाइए, सेम हमारा शरीर एक बुलबुला है, तो शरीर के अंदर का दाब नियत रहता है लेकिन वायुमंडलीय दाब से ज्यादा है, और वायुमंडलीय दाब से कितना ज्यादा है सर, सिस्टोलिक प्रेशर 180 और डायस्टोलिक प्रेशर सॉरी 120 80 mm ऑफ एच जी आपके पास। ये जो आपका ब्लड प्रेशर है ये एक्चुअल में क्या है आपका वायुमंडलीय दाब से ज्यादा प्रेशर है, प्लस आपका टोटल ये प्रेशर होता है, ये आपको याद रखना। इसके लिए क्या होगा, ये आपका आंसर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। पानी के बर्तन में लोहे का एक खंड डाला जाता है, वह तल में डूब जाता है, इसका कारण क्या है? देखिए अगर डूबेगा, डूबने और तैरने की बात करें, ये आपके पास आर्किमिडीज के सिद्धांत पर आधारित होगा। आर्किमिडीज सिद्धांत डूबने, तैरने और मेटल की प्योरिटी, धातु की शुद्धता बताने में काम करेगा।
प्योरिटी ऑफ मेटल किस सिद्धांत से बताई जा सकती है? तो आपका आंसर होगा आर्किमिडीज सिद्धांत से। प्योरिटी ऑफ मेटल, बर्तन इतना गहरा नहीं है, ये गलत बात है। ब्लॉक द्वारा विस्थापित जल का भार ब्लॉक की तुलना में कम है, ये सही है आपका। ब्लॉक द्वारा ब्लॉक का भार ब्लॉक द्वारा विस्थापित जल के भार की तुलना में कम है। एक सेकंड भाई, एक सेकंड, एक सेकंड। जल का घनत्व तुलना में अधिक है। अब यहां से देखिए आपके पास क्या होगा, ब्लॉक का भार ब्लॉक द्वारा विस्थापित जल के भार की तुलना में कम है, नहीं ब्लॉक का भार तो ज्यादा है, ये आपका ऑप्शन बी रहेगा। यस, क्वेश्चन नंबर कितने हो गए आपके? 53 हो गया आपका बी। 54 पे चलते हैं आपके पास। जैसे एक चीज देखो आप, मान लीजिए घर में आपके एक छोटा बच्चा है, फिर इसे एक बड़, ये आप मान लीजिए कि इस छोटे बच्चे के ये पिताजी हो गए और ये छोटे बच्चे की माँ गुस्से में, ये इस छोटे बच्चे की माँ। अब बताओ किसकी आवाज ज्यादा पैनी होगी, किसकी आवाज ज्यादा पैनी होगी? छोटे बच्चे की आवाज ज्यादा पैनी है, उसकी माँ की आवाज ज्यादा पैनी है, या उसके पिता की आवाज ज्यादा पैनी है? सर सबसे ज्यादा पैनी आवाज होती है छोटे बच्चे की, उसके बाद पहले नंबर पे ये है, दूसरे नंबर पे ये है, और इनकी आवाज तो खैर सुनता ही कौन है। यहां हम बात करें एक एक करके, सामान्य पुरुष की आवाज महिला की तुलना में तीक्ष्ण यानी कि पैनी होती है, गलत बात भाई, सरासर झूठ है, यह अत्याचार है। चिड़िया उच्च तारतम्य की ध्वनि उत्पन्न करती है, जबकि शेर निम्न तारतम्य और उच्च तीव्रता की ध्वनि उत्पन्न करता है, यह बात सही है आपके पास। एक सीटी की आवाज पैनी होती है, एक सीटी की आवाज उच्च आवृत्ति, इसलिए उच्च तारतम्य की ध्वनि उत्पन्न करती है, ठीक है। किसकी तुलना में? सर ढोल की तुलना में। इसमें से क्या बताना आपके पास गलत कौन सा है? तो सर गलत आपके पास ऑलरेडी आ चुका है, ऑप्शन सी आपका गलत आंसर। क्लियर है? इस क्वेश्चन का आंसर आपके पास क्या होगा? एक क्वेश्चन नंबर 54 का आंसर क्या लेके चलोगे आप कि इनमें से गलत स्टेटमेंट कौन सी है? सर ये वाली गलत है, ये स्टेटमेंट आपकी गलत है, यानी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से 54 का आंसर आपके पास कौन सा है? सी है, ये ध्यान रखना आपको।
कुमारी ममता आंसर को ठीक कर लीजिए। आगे <coughs> सॉरी, आगे देखिए आपके पास क्या आ रहा है। दो ऐसे ग्रह जो पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करते हैं, दो ऐसे ग्रह जो पूर्व से पश्चिम की ओर घूर्णन करते हैं, कौन से होंगे आपके पास, कौन से होंगे? मैंने आपको उस टाइम भी बताया थे, 55 है आपका क्वेश्चन नंबर 55 आपके पास। मैंने आपको दो आंसर बताए थे, यू और वी आपके पास, यू और वी यानी कि आपका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी आपके पास। इसके बाद है कि ह्यूमन बॉडी में कौन सा सबसे ज्यादा, जैसे पक्षियों की बात करें यूरिक एसिड हो गया आपके पास, तो ह्यूमन बॉडी की अगर बात करें हम, क्वेश्चन नंबर आई थिंक 56 है, ह्यूमन बॉडी में सबसे ज्यादा कौन सा सीक्रेट होता है, यूरिया। उसके बाद है कि ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य की परिक्रमा करते हैं, यह पथ होता है दीर्घवृत्ताकार। अगर हम केपलर के नियम को मान के चले, ये सूर्य है और ये ग्रह है आपका, और ये जो रास्ता है ये इलिप्टिकल पाथ है आपके पास। केपलर के गति, ग्रह गति के पहले नियम के अनुसार ये आपके पास रास्ता कैसा है, दीर्घवृत्ताकार, दीर्घवृत्ताकार आपके पास, ठीक है, इस तरीके से इलिप्टिकल पाथ आपके पास। अब आपको यह बताना है कि इनकी परिक्रमा की अवधि, तो परिक्रमा जैसे सूर्य से आपने दूरी निकाली है वैसे वैसे इनकी परिक्रमा की अवधि बढ़ती चली जाएगी, क्योंकि केपलर के तीसरे नियम के अनुसार T square directly proportional R cube, जितनी ज्यादा दूरी उतना ज्यादा समय। आपसे कहा जाए कि सबसे तेज कौन सा है, आपसे कहे कि सबसे तेजी से गति करने वाला फास्टेस्ट प्लेनेट, तो जो सूर्य के सबसे नजदीक है वो सबसे तेजी से गति करेगा, बुध यानी कि मरकरी, और कितने दिन में 88.2 डेज में अपना चक्कर पूरा कर लेता है, ये सबसे तेज चलता है। यहां से अगर मैं बात करूं तो आपका सबसे पहले मरकरी, फिर वीनस, फिर आपके पास अर्थ, मार्स, उसके बाद जुपिटर, सैटर्न, यूरेनस, नेपच्यून। इनमें अगर बात करें सबसे पहले बुध ग्रह नहीं दे रखा, फिर शुक्र दे रखा, हाँ सर शुक्र दे रखा है, तो पहले पे आ जाइए आपके पास वीनस। इसके बाद वीनस के बाद आपके पास अर्थ दे रखा, हाँ सर दे रखा है, तो अर्थ लिख लीजिए। फिर इससे ज्यादा टाइम अर्थ के बाद मंगल ग्रह नहीं दे रखा सर, बृहस्पति नहीं दे रखा सर, उसके बाद शुक्र हाँ सर दे रखा है, तो सैटर्न आपके पास, सैटर्न के बाद आपके पास क्या आ जाएगा, यूरेनस। तो ये आपका सही सीक्वेंस है, ये आपका सही सीक्वेंस है, ठीक है।
उम्मीद है यहां तक की चीजें आप सबको समझ भी आई होंगी, प्रॉपर तरीके से आपने कंप्लीट भी किया होगा। आगे कह रहा है कि सल्फर का मेल्टिंग पॉइंट यानी सल्फर का गलनांक 113 डिग्री सेल्सियस है और बॉइलिंग पॉइंट उसका 445 डिग्री सेल्सियस है। यानी कि अगर तापमान 113 डिग्री सेल्सियस या इससे कम है तो वो क्या होगा, वो सॉलिड होगा, ठोस होगा। वो क्या होगा आपके पास, ठोस। 113 से 445 डिग्री अगर होगा तो यहां से यहां तक वो क्या होगा, यहां से यहां तक आपके पास लिक्विड द्रव होगा आपके पास। और यहां से यहां तक की अगर बात करूं इससे आगे की, तो वो क्या होगा आपके पास, गैस। क्योंकि ये होता है आपका फ्रीजिंग पॉइंट या मेल्टिंग पॉइंट आपके पास गलनांक, और ये होता है क्वथनांक बॉइलिंग पॉइंट। बॉइलिंग पॉइंट से ज्यादा गैस और मेल्टिंग पॉइंट से कम सॉलिड, और ये आपके तीनों सीक्वेंस हो गए। अब ये ऑप्शन में क्या कह रहा है आपसे, ऑप्शन कह रहा है कि 60 डिग्री सेल्सियस पे ठोस, हाँ 113 से कम है, ये स्टेटमेंट सही है। 400 डिग्री सेल्सियस पे द्रव है, हाँ 400 आपका यहां होगा, ये द्रव है, ये स्टेटमेंट भी सही है। 450 पे द्रव है, नहीं, 445 तक द्रव है, 450 पे क्या होगा, द्रव के बजाय आपका गैस होगा। 20 डिग्री सेल्सियस पे ठोस है, ये सही है, तो ये स्टेटमेंट गलत, यानी कि इस क्वेश्चन का आंसर क्वेश्चन नंबर कौन सा हो गया अपने पास, ये ये सर क्वेश्चन नंबर आपका 56, 57, क्वेश्चन नंबर 58, तो 58 का आंसर आपके पास हो गया सी। 58 का आंसर क्या हो गया आपके पास, सी। ऐसा आपका लगभग लगभग 70% पेपर ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही बनेगा, 70% पेपर। थ्योरी की अगर बात करें, ज्योति क्लास होती है हमारी रात में 10 बजे, और जो कंप्लीट चाहते हैं कि सर एक ही बार में हम एक अच्छा स्कोर करें, जैसे 110 से ज़्यादा अगर आप स्कोर करते हो कॉन्फिडेंस अलग लेवल पे होता है, तो उसके लिए आप पेड कोर्स में आ जाइए। और अभी आपका कितना स्कोर आ रहा है, देखो अगर आप पेड कोर्स लेते हो तो अभी डबल वैलिडिटी चल रही है, मापेक आप ले लीजिए। डबल वैलिडिटी में आप क्या करते हो, आप अगर आप कोर्स लेते हो तो वो आपका डबल काम करेगा। जैसे छह महीने की फीस में आप एक साल के लिए कोर्स पा जाओगे और 78% ऑफ मिल रहा है इस कोड से। वहीं आप टेस्ट सीरीज भी ले सकते हो बाय यूजिंग कोड Y575S, इससे आप टेस्ट सीरीज आप ले सकते हो, इसे आप अपनी टेस्ट सीरीज ले सकते हो, ठीक है, ये ध्यान रखना।
बिल्कुल क्वेश्चन रिपीट होते हैं आपकी, या कंसेप्ट रिपीट होते, मैं ये कह सकता हूं। एग्जैक्ट मान लो कि इस बार सरिता का नाम लिख दिया, अगले बार अनीता का नाम लिख दे, इतना फर्क हो सकता है। यस, वेरी गुड इवनिंग, क्या हाल चाल आप सबके। अब इस क्लास को एक बार थोड़ी देर के लिए रोक के जिसका जो जो डाउट हो एग्जाम को लेके अपने डाउट पूछ सकते हो। अपने डाउट के लिए आप जुड़ भी सकते हो, इंफॉर्मेशन के लिए आप, इन्फो के लिए आप जुड़ सकते हो, इन्फो या पीडीएफ के लिए आप जुड़ सकते हो। Telegram channel physics Adda two four seven, physics Adda two four seven पे आप जुड़ सकते हो, ठीक है। और अभी अगर आपका कोई डाउट हो तो आप पूछ सकते हो। अगले पांच मिनट में आपके डाउट बताने के लिए रुक जाता हूं। लास्ट वाला क्वेश्चन आपको फिर से बता दें, डेफिनेटली आपको समझाया जाएगा। क्वेश्चन में यह कहा गया है कि किसी वस्तु का गलनांक या सल्फर का गलनांक कितना दे रखा है। सर सल्फर का गलनांक हमें दे रखा है 113। गलनांक का मतलब है कि जहां पे वो ठोस से किस में बदल जाएगी, द्रव में बदल जाएगी। ये 113 है। जैसे बर्फ के लिए जीरो डिग्री सेल्सियस होता है, इसके लिए कितना है 113। तो जीरो से पहले वो ठंडा अगर करोगे तो वो बर्फ बनी रहती है, तो 113 से पहले ठोस बनेगा ये। तो 113 से पहले देखिए 20 डिग्री सेल्सियस पे ठोस है, सही है। 60 डिग्री सेल्सियस पे ठोस है, ये स्टेटमेंट भी सही है। आपके पास बचे दो आंसर। अब इसे आगे देखिए, 400 डिग्री सेल्सियस पे तो 113 से अगर तापमान ज्यादा हो जाएगा तो क्या बन जाएगा, द्रव। और 445 से अगर ज्यादा हो जाएगा तो क्या बन जाएगा आपके पास, गैस। और 113 से 445 तक जितना भी है वो क्या होगा आपका, द्रव। तो 400, 400 तो सर 113 और 445 के बीच में आ रहा है यहाँ पे, तो अब भी क्या बनेगा, ये द्रव बनेगा। तो 400 पे द्रव है, ये स्टेटमेंट भी सही है। तो आपका आंसर क्या बन गया सर, ऑप्शन सी, क्योंकि आपको असत्य कथन छांटना था, गलत छांटना था। देखिए राजेश भाई, मैथ में अगर स्कोर कम आ रहा है आपका, इतना मैं डेफिनेटली कह सकता हूं, जैसे साइंस में करवा रहा हूं आपको, मैथ आयुष सर करवा रहे हैं, मैथ और साइंस में जैसे 30 और 30 की मैं बात करूं, 60 नंबर। अगर आप पिछला जो हमने पढ़ा दिया वो उठा के देखेंगे या आगे का देखेंगे तो हम आपकी 55 प्लस की गारंटी ले सकते हैं। इतना आप डेफिनेटली स्कोर करोगे। भाई एक दो क्वेश्चन गलत हो सकता, वो हो सकता है हमसे भी हो। फर्स्ट सेमेस्टर का वैलिड नहीं होगा, बेसिक होता है सुनीता, बाइल जूस आपका बेसिक होता है, और बाइल जूस की मात्रा ज्यादा बढ़ जाए तो उस समय आपका स्वभाव चिड़चिड़ा होना शुरू हो जाता है।
ठीक है, बाइल जूस में वहां पीएच 8 बताया गया है आपको, क्वेश्चन नंबर 22 में पीएच 8 बताया गया है बाइल जूस का। जो आप बात कर रहे हो एसिडिक की, वो गैस्ट्रिक जूस था, जठर रस। ठीक है, इसके अलावा बताओ भाई, जिसका जो भी डाउट है अपना पर्सनली पूछ सकते हो। मैंने आपको कोड पहले से बता दिया कि पेड कोर्स में अगर आप प्रॉपर कोर्स चाहते हैं तो आपका कोड ये रहा, जिससे आपको डिस्काउंट और डबल वैलिडिटी मिलेगी। अगर वैसे कोई क्वेश्चन है कंप्लीट मिलेगा साक्षी आपको, कंप्लीट बैच, सिर्फ फिजिक्स नहीं, complete. Thank you Priyanka, thank you so much. Yes definitely complete मिलेगा आपको। यस्टरडे क्लास नहीं हुआ, देखो आप यहां से देख भी पा रहे होगे, इस पे आपको निशान नजर आ रहा होगा। कल इलेक्शन के लिए गए हुए थे गांव में। राजेश भाई मैंने आपको एक साफ साफ शब्दों में बात कह दी, 55 प्लस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, इतने बड़े प्लेटफॉर्म पे आपसे हम दावा करें 55 प्लस का। देखो पढ़ने को अमृता आप डेफिनेटली पढ़ सकते हैं, एनसीईआरटी काफी अच्छी बुक है, अगर आपने लाइन टू लाइन पढ़ा तो अच्छा स्कोर आपका आ जाएगा। अर्चना देखो क्लास तो आपकी पेडागोजी की भी चलती रहेंगी, आपकी थ्योरी की भी चलती रहेंगी, टिल एग्जामिनेशन जो प्रैक्टिस सेशन है वो आपके चलते रहेंगे, लेकिन कंप्लीट सिलेबस की अगर बात की जाए एक सिस्टम से सिलेबस की, वो फिर पेड में ही पॉसिबल है। Thank you Priyanka, thank you so much. तो यहां से हाँ ctet के लिए एक ही क्लास है, फिर बाकी काफी सारे बैचेस होते हैं। हाँ फ्री क्लास आपका होता रहेगा, लेकिन फ्री क्लास को आप, ये फिर दावा फ्री क्लास का नहीं है, ये हमारी पेड बैच का दावा है। आप फ्री क्लास लेके और खुद से अच्छी तैयारी करके बहुत अच्छा आप पढ़ के तो आप कितना भी स्कोर कर सकते हो। लेकिन अगर हम अपने दावे की बात करें पेड कोर्स के लिए है। क्लास सिक्स सेवेंथ एट्थ, या मैं लिखूं class six to eighth class की एनसीईआरटी में जो टॉपिक दे रखे हैं, इसमें जो साइंस के नाम पे टॉपिक दे रखे हैं, यही आपका सिलेबस है, यही आपका सिलेबस है। ये आप अच्छे से कवर कर भी लोगे। जैसे मान लीजिए 20 नंबर का आ रहा आपका, साइंस की मैं बात करूं, 20 का आ रहा है या 10 15 सब स्कोर कर लेंगे, लेकिन जो इसके बाद की बात है, सर जो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट रहते हैं CTET पेपर में, प्रियंका देखिए ये चीज़ें इंपॉर्टेंट और ये सारी चीज़ें लास्ट मिनट रिवीजन और वो सारी चीज़ें चलती रहेंगी। हाँ वो कल से होंगे, आज तो संडे है, आज नहीं होंगी, सॉरी। ठीक है Rekha, thank you so much. Anjali ये वाले आप खुद से पढ़ लीजिए, एनसीईआरटी सिक्स टू एट, ठीक है। आज नहीं है दस बजे भी। चलिए आज के लिए इतना ही काफी। फाइनली जय हिंद, जय भारत, अपना ख्याल रखें।